नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
नियोजन नीति के खिलाफ सड़क पर उतरे छात्र कई गिरफ्तार। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के बैनर तले नियोजन नीति के विरोध में मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने निकले बेरोजगार युवाओं को पुलिस ने बैरिकेडिंग कर रोक दिया है। बैरिकेडिंग किए जाने के बाद प्रदर्शनकारी छात्र प्रेम संस चौक के पास बैठ गए और नारेबाजी की है। इस दौरान कुछ छात्रों ने अलग अलग रास्तों से मुख्यमंत्री आवास तक पहुंचने का प्रयास किया, जिनके कईयों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। आंदोलनरत छात्रों ने कहा है कि हम शांतिपूर्वक मुख्यमंत्री आवास तक जाना चाहते हैं, लेकिन पुलिस बलपूर्वक हमें रोकने का प्रयास कर रही है। बता दें, पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत छात्र पहले मोराबादी मैदान में जुटे। सिटी एसपी ने प्रदर्शनकारी छात्रों से अनुरोध किया है कि वे सभी मोराबादी मैदान में ही शांतिपूर्वक अपनी बातें रखें। हालांकि छात्र सीएम आवास की ओर रैली के शक्ल में बढ़े। प्रदर्शनकारी छात्रों को पहले मोराबादी टीओपी के पास रोक लिया गया। इसके बाद वह सभी ऑक्सीजन पार्क के पीछे से रांची यूनिवर्सिटी होते हुए मुख्यमंत्री आवास की ओर बढ़े हैं। इसके बाद छात्रों को प्रेमचंद चौक के पास रोक लिया गया। हालांकि इस दौरान परीक्षा देने जा रहे विद्यार्थियों को एडमिट कार्ड दिखाने पर बैरिकेडिंग खोल जाने का दिया गया है। छात्रों के प्रदर्शन की वजह से कई मार्गों में जाम लगा है। कडरू ब्रिज पूरा जाम हो गया है। जाम में स्कूली बच्चे भी फंस गए हैं। पुलिस की छात्रों से अपील, लॉ एंड ऑर्डर न करे भंग। साठ चालीस नियोजन नीति के विरोध में राज्य भर के छात्रों ने बहत्तर घंटे के महाआंदोलन की घोषणा की है। इसी के तहत 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास के घेराव का कार्यक्रम रखा गया है। इस कार्यक्रम को लेकर मुख्यमंत्री आवास, मोराबादी और आसपास के क्षेत्रों में पुलिस ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। जगह जगह पर बैरिकेडिंग लगाए हैं ताकि कोई भी प्रदर्शनकारी मुख्यमंत्री आवास तक न पहुंच सके। बता दें, सुरक्षा को लेकर Ranchi के सिटी एसपी शुभांशु जैन ने बताया है कि जो भी प्रदर्शनकारी आएंगे उनसे अपील किया गया है कि वह बैरिकेडिंग को क्रॉस न करे, शांति के साथ अपना प्रदर्शन करे ताकि लॉ एंड ऑर्डर भंग न हो। उन्होंने बताया है कि एडीएम लॉ एंड ऑर्डर की तरफ से मुख्यमंत्री आवास के आसपास धारा 144 लगा दी गई है, जो देर रात तक लागू रहेगा। मुख्यमंत्री आवास के घेराव को देखते हुए Ranchi में 2000 अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है। Hemant कैबिनेट की बैठक आज, कई प्रस्तावों को मिलेगी मंजूरी। Jharkhand कैबिनेट की बैठक आज है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में कैबिनेट की मीटिंग शाम चार बजे से प्रोजेक्ट मंत्रालय स्थित मंत्रिमंडल कक्ष में होगी। इस बैठक में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के अलावा सभी मंत्री, विभागीय सचिव, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव और मुख्य सचिव शामिल होंगे। बता दें, इस मीटिंग में महंगाई भत्ता वृद्धि सहित कई अन्य प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है। गौरतलब है कि पहले कैबिनेट की मीटिंग 6 अप्रैल को निर्धारित थी, लेकिन राज्य के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता तथा मद्य निषेध विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो के आकस्मिक निधन की वजह से इसे टाल दिया गया था। इससे पहले 27 मार्च को कैबिनेट की बैठक हुई थी। गौरतलब है कि सोमवार को होने वाली कैबिनेट की मीटिंग में राज्य सरकार के मातहत कार्यरत कर्मचारियों और पेंशनधारियों के महंगाई भत्ता में चार फीसदी की वृद्धि की जा सकती है।
नियोजन नीति को लेकर महा आंदोलन। नियोजन नीति को लेकर छात्रों का महा आंदोलन शुरू हो गया है। पहले दिन सीएम आवास घेराव करने के लिए बड़ी संख्या में छात्र मोराबादी मैदान पहुंचे। इस दौरान छात्रों के द्वारा राज्य सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। नियोजन नीति में किए गए संशोधन और साठ चालीस के फॉर्मूले से नाराज छात्रों ने मुख्यमंत्री को इसके लिए दोषी मानते हुए बाहरी प्रेम होने का आरोप लगाया। नाराज छात्रों ने सरकार के इस फैसले पर आपत्ति जताते हुए कहा है कि बिहार और अन्य राज्यों में वहां के स्थानीय युवाओं के लिए सरकारी नौकरी में डोमिसाइल की व्यवस्था है, लेकिन Jharkhand में कमजोर शासन व्यवस्था के कारण यहां पूरे देश भर के लोगों के लिए सरकारी नौकरी पाने का द्वार खोल दिया गया है। इससे यहां के मूलवासी छात्रों का अहित होगा। सरकार अगर छात्रों के आंदोलन को नज़रअंदाज करती है तो इसका खामियाजा 2024 के चुनाव के दौरान झेलना होगा। सीएम आवास घेराव पर बोले छात्र लाठी डंडे से नहीं डरते। Jharkhand में नियोजन नीति के विरोध में Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन सहित कई छात्र संगठनों ने आज से आंदोलन शुरू किया है। सोमवार को छात्रों ने मुख्यमंत्री आवास घेराव का कार्यक्रम रखा है, जिसके लिए छात्रों का जुटान मोराबादी में होना शुरू भी हो गया है। ऐसे में छात्र साठ चालीस नए चलतों के नारे के साथ एकजुट हो रहे हैं। साथ ही पुलिस प्रशासन ने अपील करते हुए कहा है कि जितने भी छात्र आंदोलन करने आए हैं वो अपना आंदोलन मुख्यमंत्री आवास के पास न ले जाते हुए मोराबादी में ही रखे और अपनी बात रखे। साथ ही बता दें कि मुख्यमंत्री आवास घेराव के पास भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। साथ ही 200 मीटर की परिधि में धारा 144 लागू कर दी गई है। बता दें कि ऐसे में पुलिस के करीब 900 पुलिस बल इस क्षेत्र में तैनात किया गया है। साथ ही आंसू गैस और वाटर कैनन भी रखे गए हैं। वहीं छात्रों का कहना है कि हर बैरिकेटिंग को तोड़ते हुए आईसीएम आवास तक पहुंचेंगे। Jharkhand के मौसम बदलेगा। Ranchi मौसम केंद्र के अनुसार 20 अप्रैल से Jharkhand में मौसम में बदलाव हो सकता है, बारिश होने की उम्मीद है। 19 अप्रैल को राज्य के उत्तर पश्चिमी हिस्सों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। वहीं 20 से 22 अप्रैल तक राजधानी Ranchi समेत सभी जिलों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। इससे लोगों को गर्मी से राहत मिल सकती है। बता दें, रविवार को भी राजधानी और आसपास के इलाकों में बादल छाए रहे। बादल के कारण उमस बढ़ी रही। गर्मी है कि कम होने का नाम नहीं ले रही है। आसमान में बादलों का हलचल भी है, पर बारिश का नामो निशान नहीं है। गर्मी से इंसान ही नहीं बल्कि जानवर भी परेशान हैं। खाद्य आपूर्ति विभाग के तीन सौ इक्यानवे रिक्त पदों पर होगी बहाली। खाद्य आपूर्ति विभाग में क्षेत्रीय स्तर पदाधिकारियों और कर्मचारियों के रिक्त पड़े तीन सौ इक्यानवे पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। विभाग ने रिक्त पदों को भरने के लिए Jharkhand राज्य आपूर्ति नियमावली 2023 तैयार कर ली है। इसे सरकार की मंजूरी मिल गई है। अब विभाग की ओर से जेपीएससी व जेएसएससी को नियुक्ति के लिए अधियाचना भेजी जाएगी। बता दें, खाद्य आपूर्ति विभाग में क्षेत्रीय स्तर पर 435 पद सृजित हैं। इनमें से सिर्फ 44 अधिकारी व कर्मचारी ही कार्यरत हैं। लगभग नब्बे प्रतिशत पद रिक्त हैं। प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के 260 पदों में दो सौ बावन पद खाली पड़े हुए हैं। राज्य में सिर्फ आठ प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी ही कार्यरत हैं। प्रखंडों में खाद्यान्न की मॉनिटरिंग सीओ व बीडीओ के माध्यम से हो रही है।
चांडिल में जंगली हाथियों का आतंक, ग्रामीणों ने किया सड़क जाम। सरायकेला खरसावां जिला में हाथियों का उत्पात जारी है। जिले से चांडिल अनुमंडल क्षेत्र में जंगली हाथियों के आतंक से ग्रामीणों में डर समाया हुआ है। आए दिन कई ऐसी घटना सामने आ जाती है जिससे क्षेत्र में भारी जान माल का नुकसान झेलना पड़ रहा है। ऐसे ही एक घटना दोबारा हुई है जिसमें चांडिल के मानिकुई तारकुआ में जंगली हाथियों का झुंड जमकर उत्पात मचाया है। बता दें कि रविवार देर रात हाथियों का एक झुंड गांव में आ घुसा और उत्पात मचाते हुए ग्रामीणों के घर को तोड़-फोड़ कर पूरी तरह से क्षतिग्रस्त कर दिया है। साथ ही घर में रखे हुए धान और चावल को भी खाकर और फेंक कर नष्ट कर दिया। हालांकि कल के इस घटना में किसी व्यक्ति को नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन अपने सामान के भारी नुकसान को देखते हुए ग्रामीण आक्रोशित हो गए हैं। छात्रों पर वीडियोग्राफी व ड्रोन कैमरे से रखी जा रही नजर। नियोजन नीति में व्याप्त विसंगतियों को लेकर आहूत सीएम आवास घेराव को देखते हुए Ranchi पुलिस ने पुख्ता इंतजाम किया है। सीएम आवास की ओर जाने वाले विभिन्न मार्गों में तैंतीस स्थानों पर बैरिकेडिंग की व्यवस्था की गई है, जहां चौवन दंडाधिकारी के साथ पर्याप्त संख्या में पुलिस बल तैनात रहेंगे। बता दें, एसएसपी किशोर कौशल ने बताया है कि सीएम आवास और सीएम सचिवालय तक भीड़ को पहुंचने नहीं दिया जाएगा। पच्चीस सौ अतिरिक्त पुलिस बलों की तैनाती की जाएगी। इसमें रैफ की चार बटालियन शामिल है। अनावश्यक भीड़ लगाने व उपद्रव करने वालों पर विधि सम्मत कार्रवाई भी की जाएगी। शहर में विभिन्न चौक चौराहों पर लगे सीसीटीवी कैमरे से अराजक स्थिति उत्पन्न करने वालों पर नजर रखी जाएगी। साथ ही वीडियोग्राफी व ड्रोन कैमरे से भी नजर रखी जाएगी। बैरिकेडिंग के पास पहुंचे कई छात्र पुलिस हिरासत में। कई छात्रों को हिरासत में ले लिया गया है। बस में उन्हें बैठाकर किसी दूसरे जगह ले जाया जा रहा है। सीएम आवास के घेराव के लिए छात्र निकल चुके हैं। सीएम आवास से कुछ ही दूरी पर छात्रों को पुलिस ने रोक दिया है। उसके बाद से बैरिकेडिंग लगी हुई है। बैरिकेडिंग के दूसरी तरफ सैकड़ों छात्रों का जमावड़ा है। छात्र जबरदस्त नारे लगा रहे हैं। वहीं पुलिस लगातार ये समझाने की कोशिश कर रही है कि छात्र किसी भी तरह से बैरिकेडिंग को पार न करे। पुलिस ने बताया है कि सीएम आवास के आसपास धारा एक सौ चौवालीस लगाई गई है, इसलिए छात्र वहां तक न जाएं। इरफान अंसारी की मांग, योगी को बर्खास्त करे पीएम मोदी। अपने बयानों के चलते झारखंड की राजनीति में लगातार सुर्खियां बटोरने वाले कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने अतीक अहमद की हत्या को लेकर पीएम मोदी से यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को बर्खास्त करने की मांग कर दी है। कांग्रेस द्वारा दी गई दावत ए इफ्तार में शामिल होने के बाद डॉक्टर इरफान अंसारी ने प्रयागराज में पूर्व सांसद अतीक अहमद की पुलिस कस्टडी में हत्या, पुलवामा घटना को लेकर जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक के बयान, अपने निलंबन की वापसी से लेकर भाजपा कार्यालय में दावत ए इफ्तार को लेकर एक के बाद एक बयान दिए हैं। बता दें, जामताड़ा से कांग्रेस के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने कहा है कि अतीक अहमद हत्याकांड को सिर्फ मुस्लिम समाज से जोड़कर देखना ठीक नहीं है। किसी भी धर्म का आरोपी हो उसे सजा देने के लिए न्यायालय और संविधान है।
छात्रों को पुलिस ने रोका तो नाला पार कर दूसरे रास्ते से निकले छात्र। साठ चालीस नियोजन नीति का विरोध और उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति को लेकर Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन का आज से बहत्तर घंटे का महा आंदोलन शुरू हो गया है। मोराबादी मैदान से सीएम हाउस का घेराव करने जा रहे छात्रों को पुलिस ने राजकीय अतिथिशाला के पास रोक दिया। रोकने के बाद भी सभी छात्र दूसरे रास्ते से सीएम आवास घेरने के लिए निकल पड़े। छात्र नाला पार कर मुख्यमंत्री आवास तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। छात्रों को रोकने के लिए सीएम आवास के आसपास के इलाके में धारा 144 की गई है। साथ ही भारी संख्या में सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है। जगह पर बैरिकेडिंग भी की गई है। बता दें, छात्र संगठनों द्वारा सीएम हाउस घेराव कार्यक्रम को देखते हुए जिला प्रशासन ने सीएम हाउस के 200 मीटर के दायरे में धारा 144 लगा दिया है। धन्यवाद।